नमस्कार आदाब दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारी आज की एक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्लास में। कक्षा दसवीं के प्यारे बच्चों के साथ बात करते हुए दोस्तों मैं आप सभी के सामने पेश करने जा रहा हूं हिस्ट्री यानी कि इतिहास से संबंधित एक हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण अध्याय। सर क्या है चैप्टर का नाम? दोस्तों अगर आप लोग ध्यान से देखें तो आपको मेरे पीछे चैप्टर का नाम दिख रहा है। जी हां, हम लोग बात कर रहे हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही ज्ञानवर्धक हमारा अध्याय जिसका नाम है भारत में राष्ट्रवाद। इस चैप्टर के अंतर्गत दोस्तों हम लोग बहुत सारी जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो आप सभी के साथ डिस्कस करेंगे और बहुत सारी चीजों को एक एक कर कर समझने वाले हैं, है ना। हमारा ये जो चैप्टर है दोस्तों हमें कहां देखने को मिलता है? हमारा ये जो अध्याय है ये हमें हिस्ट्री के अंतर्गत देखने को मिलता है। जो आपकी जो हिस्ट्री वाली पुस्तक है उसके अंतर्गत हमें ये चैप्टर देखने को मिलता है। तो और बहुत सारी बातें इसके अंतर्गत हम जो देखेंगे वो हमारे प्यारे भारत से संबंधित हैं या फिर हम लोग देखते हैं कि भारत की आजादी से संबंधित हैं। ठीक है, डिस्कस करेंगे दोस्तों बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें। पेपर में यहां से बहुत सारे सवाल बनते हैं तो हर एक चीज को बहुत ही मजेदार तरीके से, बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से, एक कहानी के तरीके से हम लोग समझते चलेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, डिस्कस करते हैं कि इस चैप्टर के अंदर, इस लेक्चर के अंदर हम लोग क्या समझने वाले हैं। और दोस्तों सबसे पहले समझ लेते हैं कि हमारे किन किन बिंदु होंगे जिनको आप और मैं पढ़ेंगे। हम लोग सबसे पहले बात करेंगे प्रथम विश्व युद्ध के बारे में। जी हां, दुनिया के अंदर दोस्तों आप लोग देखते हैं कि दो लड़ाइयां हुई हैं। एक पहली लड़ाई जो हुई है उसको हम लोग प्रथम विश्व युद्ध के नाम से पुकारते हैं, जो साल 1914 से साल 1918 के बीच तक हुई है, है ना। इसी के साथ साथ एक दूसरी लड़ाई भी हुई है दोस्तों जिसे हम लोग द्वितीय विश्व युद्ध कहते हैं, है ना। और ये जो दूसरा विश्व युद्ध है जिसे या फिर द्वितीय विश्व युद्ध भी कहा जाता है, ये कब से कब तक हुआ दोस्तों? ये हुआ 1939 से 1945 तक। अच्छा, भारत की जो आजादी है, जो लड़ाई आप देखते हैं कि लड़ी जाएगी जिसके अंदर भारत के बहुत से नेता लोग आएंगे, उसमें ये प्रथम विश्व युद्ध जो था ना दोस्तों, बहुत जबरदस्त आप देखते हैं कि उसमें अपना योगदान देता है। क्या है प्रथम विश्व युद्ध, क्यों हुआ, किस वजह से हुआ और इसने भारत की आजादी में क्या योगदान दिया, वो जानेंगे। इसी के साथ साथ दोस्तों हम लोग समझेंगे सत्याग्रह के बारे में। सत्याग्रह का मतलब क्या होता है, इस सत्याग्रह की सोच को किनके द्वारा प्रस्तुत किया गया था और इस सत्याग्रह की सोच के अंतर्गत भारत में लोगों ने किस तरीके से अंग्रेजों से लड़ाई लड़ना शुरू किया, उसको समझेंगे। और उसी के साथ साथ दोस्तों हम लोग डिस्कशन करेंगे गांधी जी के द्वारा किए गए कुछ फेमस सत्याग्रह के आंदोलन जो आपके पेपर के अंतर्गत बड़े स्तर पर पूछे जाते हैं और बहुत बार आप देखते हैं कि यहां से सवाल बनते हैं। और उसी के साथ साथ जो भी चीजें हम पढ़ेंगे ना उससे संबंधित आपको हम लोग क्विज के क्वेश्चंस भी कराएंगे ताकि आप लोग उन चीजों को समझ पाएं। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों, बिल्कुल भी अपने समय को हम लोग व्यर्थ नहीं करते हैं। हम लोग किस चीज के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं दोस्तों, दो चार बातों को हम लोग यहां पर समझते चलते हैं। हम लोग यहां पर जिस चैप्टर के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं उसका नाम है भारत में राष्ट्रवाद, है ना। और अगर आप लोग इस चैप्टर को देखते हैं तो हम लोग इस चैप्टर के अंतर्गत एक बारीकी को बहुत अच्छे तरीके से देखते हैं। बात हो रही है हमारे प्यारे भारत की। अच्छा, जो हमारा प्यारा भारत था ना दोस्तों, आप देखते हैं कि इसको गुलाम बनाया गया था या फिर हम कह सकते हैं कि हमारे प्यारे भारत को उपनिवेश बनाया गया था, है ना।
आपके पेपर में दोनों शब्दों को यूज किया जाता है, तो कृपया करके कंफ्यूज मत होइएगा। गुलाम और उपनिवेश का मतलब क्या होता है दोस्तों कि किसी देश पर कब्जा कर लेना। किन्होंने कब्जा किया था? आप सभी को पता है कि हमारे प्यारे भारत देश पर अंग्रेजों के द्वारा कब्जा किया गया था। अच्छा, ये अंग्रेज लोग कब आए थे हमारे भारत में? दोस्तों हम लोग देखते हैं कि अंग्रेजों के द्वारा भारत में आना हुआ था सन 1600 में, है ना। आज हम लोग साल 2023 में बैठे हैं दोस्तों, और आप देखते हैं कि आज से लगभग बहुत साल पहले, है ना, 500 साढ़े पांच सौ साल पहले हम देखते हैं कि भारत के अंदर अंग्रेज आए थे। और ये सन 1600 के अंतर्गत अंग्रेज आते हैं। और ये अंग्रेज लोग क्या करते हैं दोस्तों, ये अंग्रेज लोग ना अपनी एक कंपनी बनाते हैं और इस कंपनी का नाम क्या रखा जाता है दोस्तों, इस कंपनी का नाम रखा जाता है ईस्ट इंडिया कंपनी, है ना। अच्छा, ये लोग आते हैं और ये भारत के अंदर एक कंपनी को निर्मित करते हैं जिसे ईस्ट इंडिया कंपनी कहा जाता है। शुरुआत में ये जो अंग्रेज लोग आए थे ना दोस्तों, इनका उद्देश्य था भारत के अंदर क्या करना, भारत के अंदर व्यापार करना, भारत के लोगों के साथ व्यापार करना। लेकिन जब ये भारत के अंदर आते हैं और भारत के अंदर आ जाने के बाद जब इनको दिखती है बहुत अच्छी जलवायु, जब इनको दिखता है बहुत अच्छा मौसम, जब इनको दिखता है कि यहां पर तो पर्वत भी है, पठार भी है, मैदान भी है और रेगिस्तान भी है, इनके वहां पर सिर्फ पहाड़ी पहाड़ हुआ करते थे, तो इनको दिखता है कि इतना अच्छा मौसम, इतनी अच्छी स्थलाकृतियां, इतनी अच्छी जगह, तो ये लोग क्या करते हैं दोस्तों, ये भारत के ऊपर कहीं ना कहीं शासन या फिर कब्जा करने की कोशिश करते हैं। और धीरे धीरे आप लोग क्या करते हैं दोस्तों, आप देखते हैं कि अंग्रेजों के द्वारा क्या किया गया था, अंग्रेजों पर, अंग्रेजों के द्वारा भारत पर शासन करने के लिए एक तरकीब को चुना गया था। उस तरकीब को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, फूट डालो शासन करो। याद है आपको? जी हां, आप देखते हैं कि अंग्रेजों के द्वारा क्या किया गया दोस्तों, भारत के अंदर डिवाइड एंड रूल इस पॉलिसी को लागू किया गया। इसका मतलब कि एक धर्म के लोगों को दूसरे धर्म के लोगों से लड़ाओ, एक जाति विशेष के लोगों को दूसरी जाति के लोगों से लड़ाओ, एक भाषा वाले लोगों को दूसरी भाषा वाले लोगों से लड़ाओ। तो भारत के लोग अपने अलग अलग धर्मों, अपनी अपनी अलग अलग जातियों और अपनी अलग अलग संस्कृतियों की वजह से आपस में लड़े, अंग्रेजों ने उन्हें लड़वाया और फिर आप देखते हैं कि अंग्रेजों ने भारत पर कब्जा कर लिया। ठीक है, और सन 1600 में बनी ये कंपनी आप देखते हैं कि 1757 तक भारत के अधिकतर भागों पर कब्जा कर चुकी थी। और फिर आप देखते हैं कि भारत में साल उन्नीस सौ सैंतालीस तक इन लोगों के द्वारा हमारे प्यारे भारत पर कब्जा किया गया। लगभग 200 सालों की गुलामी हमारे प्यारे भारत को झेलनी पड़ी थी। ठीक, अब दोस्तों हुआ क्या, देखिए भारत को गुलाम बना लिया गया। क्या भारत के लोग जो अंग्रेजों के द्वारा गुलाम बना लिए गए थे, क्या वो आजादी की कोशिश नहीं कर रहे थे? क्या उनके अंदर देश प्रेम नहीं था? क्या उनके अंदर राष्ट्रवाद नहीं था? यहां पर मैंने एक शब्द यूज किया है दोस्तों, यहां पर मैंने जो शब्द यूज किया है उसे मैं कह रहा हूं देश प्रेम, है ना। अगर आप ध्यान से देखें दोस्तों, है ना, अगर आप ध्यान से देखें तो हम क्या देखते हैं कि यहां पर लिखा है राष्ट्रवाद। राष्ट्रवाद का मतलब क्या होता है दोस्तों? राष्ट्रवाद का मतलब होता है देश प्रेम। भारत के अंदर आप देखते हैं कि बहुत सारी सिचुएशंस बनने लगती हैं। जब अंग्रेजों के द्वारा भारत पर कब्जा कर लिया जाता है तो बहुत सारी सिचुएशंस बनती हैं जिसके अंदर देखा जाता है कि भारत के लोग धीरे धीरे अंग्रेजों से परेशान होते हैं और ये परेशानियां जो थी दोस्तों भारतीयों के दिल में राष्ट्रवाद को पैदा करती हैं, देश प्रेम को पैदा करती हैं और भारत के लोग फिर अंग्रेजों के खिलाफ खड़े हो जाते हैं और उसके बाद फिर आप देखते हैं कि आजादी की लड़ाई लड़ी जाती है। तो वो क्या घटनाएं रही थी जिसकी वजह से भारत में आप देखते हैं कि देश प्रेम या फिर राष्ट्रवाद की भावना बनी, उसको हम लोग समझेंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर की थोड़ी सी पीछे की कहानी हमने डिस्कस की है। अब हम लोग दोस्तों भारत की जो आजादी की लड़ाई है वो 1757 से स्टार्ट नहीं करेंगे। आपका जो चैप्टर है एनसीईआरटी के अंतर्गत आप देखते हैं आपकी पाठ्य पुस्तक में यह शुरू होता है प्रथम विश्व युद्ध से, है ना। कि भारत में आप देखते हैं दोस्तों कि प्रथम विश्व युद्ध जो हो रहा है, है दुनिया में ये जो प्रथम विश्व युद्ध हो रहा है, इस प्रथम विश्व युद्ध की वजह से भारत में लोगों में देश प्रेम की भावना बढ़ने लग जाती है। चलिए एक बार क्विकली समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर क्या था, ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर किन किन कंट्रीज के बीच में हुआ, क्या हमारा प्यारा भारत देश इस लड़ाई के अंदर शामिल था, अगर था तो क्यों था, इसको हम लोग समझने की यहां पर कोशिश करते हैं। दोस्तों अगर हम देखें दुनिया के अंदर बड़े स्तर पर आप लोग देखते हैं कि दोस्तों जो लोग थे, जान और माल की हानि होती है इस लड़ाई के अंदर, और ये जो प्रथम विश्व युद्ध था ये साल 1914 से साल 1918 के अंतर्गत चलता है, है ना। और इसके अंतर्गत आप लोग देखते हैं कि करोड़ों करोड़ों सैनिक मर जाते हैं, लाखों लाखों लोगों की जीवन आप देखते हैं कि समाप्त हो जाते हैं, लोगों के घर तबाह हो जाते हैं, पूरे पूरे देश आपको समाप्त होते हुए दिखते हैं। अच्छा, ये जो लड़ाई हुई थी ना दोस्तों, आप देखते हैं कि ये जो हमारा प्रथम विश्व युद्ध आप देखते हैं कि लड़ा गया था, इस प्रथम विश्व युद्ध के अंदर हम देख पा रहे हैं कि दोस्तों जो दुनिया थी ना, इसे हम लोग विश्व युद्ध कह रहे हैं। विश्व युद्ध का मतलब कि यहां पर सिर्फ दो देश नहीं लड़ रहे थे, उस समय दुनिया के जितने भी पावरफुल देश थे वो एक दूसरे के दुश्मन बन गए थे। और आप देखते हैं कि दुनिया के जितने भी पावरफुल देश थे ना, उनके दो ग्रुप बन गए थे। एक ग्रुप में आपको दिखते हैं दोस्तों ये कंट्रियां और दूसरे ग्रुप में आपको दिखती हैं ये कंट्रियां, ठीक है। अब क्यों बने इसको हम लोग समझने की कोशिश कर लेते हैं दोस्तों। तो हम देखते हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो है दोस्तों, आप देखते हैं जो प्रथम विश्व युद्ध है ये साल 1914 से साल 1918 के बीच तक चलता है। और उस समय दुनिया के जितने भी पावरफुल देश थे उन्होंने अपने एक ग्रुप बना लिए थे। एक ग्रुप था दोस्तों जिसे हम लोग किस नाम से पुकार रहे हैं, जिसे हम लोग कह रहे हैं सेंट्रल पावर्स, है ना, जिसे हम लोग हिंदी में किस नाम से पुकारते हैं, जिसे हम लोग हिंदी में कहते हैं केंद्रीय शक्तियां, ठीक है। और इन केंद्रीय शक्तियों के अंतर्गत हमें कौन कौन से देश दिख रहे हैं दोस्तों, इन केंद्रीय शक्तियों के अंदर हमें दिख रहा है ऑटोमन हंगरी एम्पायर, उसी के साथ आप देखते हैं कि जर्मन एम्पायर, और उसी के साथ हमें दिखता है दोस्तों ऑस्ट्रियन हंगरी एम्पायर, है ना। तो अलग अलग साम्राज्य हमें दिख रहे हैं, जिसे आज के समय में इसे हम लोग तुर्की कहते हैं, ये तुर्की देश है दोस्तों, ठीक। ऐसे ये जर्मनी देश है, ये ऑस्ट्रिया हंगरी देश है, ठीक। ऐसे ही दूसरा जो ग्रुप था दोस्तों जो इसके खिलाफ लड़ रहा था, इन्हें हम लोग अलाइड नेशंस कहते हैं, और हिंदी में इन्हें क्या कहा जाता है दोस्तों, हिंदी में इन्हें धुरी राष्ट्र कहा जाता है। तो दुनिया के उस समय के जितने भी पावरफुल देश थे उन देशों ने अपने दो ग्रुप बना लिए, एक ग्रुप में ये देश और दूसरे ग्रुप में आप लोग देखते हैं कि ये देश। हमारा भारत कहां है भाई, हमारा भारत कहां है इसके अंदर? ये चैप्टर तो भारत की आजादी का है ना, क्या भारत इसके अंदर आपको दिख रहा है दोस्तों? नहीं।
हमारा प्यारा भारत इस लड़ाई के अंदर शामिल नहीं था, है ना। आप देखते हैं दोस्तों कि इस लड़ाई के अंदर हमारा प्यारा भारत बिल्कुल भी आपको दिखता है कि शामिल नहीं दिखता है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखें, जो लोग हम पर शासन कर रहे थे, जो अंग्रेज थे, अगर आप देखें दोस्तों ग्रेट ब्रिटेन जिन्हें हम अंग्रेज कहते हैं, वो इस लड़ाई के अंदर शामिल थे, है ना। आप देखते हैं कि वो धुरी राष्ट्र के अंदर शामिल थे, ठीक। तो साल 1914 से साल 1918 तक ये लड़ाई चलती है। दुनिया के उस समय के जितने भी पावरफुल देश थे वो एक दूसरे के खिलाफ आ जाते हैं और वो एक दूसरे की जान और माल के दुश्मन बन जाते हैं और एक दूसरे पर हमला हमला करते रहते हैं। और साल 1918 में आप देखते हैं कि ये जो युद्ध था वो जाकर समाप्त होता है। अच्छा, ये जो ग्रुप है, केंद्रीय शक्तियों वाला जो ग्रुप है दोस्तों, ये ग्रुप हार जाता है और ये वाला जो ग्रुप था धुरी राष्ट्र वाला या फिर अलाइड पावर वाला, ये वाला देश, ये वाला जो ग्रुप था वो आप जीता हुआ ग्रुप देखते हैं, ठीक। अच्छा, इसके अंदर हमारा प्यारा भारत नहीं है, लेकिन अंग्रेज जो हम पर शासन कर रहे थे वो इस युद्ध के अंदर शामिल थे। अब होता क्या है दोस्तों कि दुनिया में प्रथम विश्व युद्ध हो रहा है और भारत उस समय तक गुलाम था और अंग्रेज भारतीयों को बहुत ज्यादा परेशान कर रहे थे। और ये जो परेशान करने का स्तर था ना, आप देखते हैं कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान बहुत ज्यादा बढ़ गया था दोस्तों, है ना। और प्रथम विश्व युद्ध के होने की वजह से ही भारतीयों के दिल में देश प्रेम यानी कि राष्ट्रवाद की भावना आप देखते हैं कि बड़े स्तर पर बढ़ने लग जाती है। होता क्या है ये देखते हैं। देखिए, हमारा प्यारा भारत देश इस युद्ध के अंदर प्रत्यक्ष तौर पर, सीधे तौर पर शामिल नहीं था। हमने देखा कि हमारा प्यारा भारत इस युद्ध के अंदर सीधे तौर पर शामिल नहीं था, लेकिन हां, अंग्रेज जो थे, इंग्लैंड के जो लोग थे, जो हम पर राज कर रहे थे, वो इस युद्ध के अंदर शामिल थे। और अंग्रेज चाहते थे, क्या चाहते थे दोस्तों? अंग्रेज चाहते थे कि वो इन सभी देशों को हराएं, है ना। इंग्लैंड जो था, या फिर आप देखते हैं अंग्रेज जो थे, वो चाहते थे इस युद्ध को जीतना। अब जब भी युद्ध लड़ा जाता है, जब भी कोई वॉर होती है दोस्तों, तो उस वॉर के अंदर आपको दिखता है कि आपको हथियार चाहिए, है ना। आपको दिखता है दोस्तों कि जंग को जीतने के लिए आपको हथियार चाहिए, आपको सैनिक चाहिए, सैनिकों तक खाना पहुंचाना है। तो अंग्रेज क्या करते हैं दोस्तों, इस जंग को जीतने के लिए दीवाने हो जाते हैं और वो बड़े स्तर पर क्या करते हैं कि जितना भी उनका खर्चा हो रहा था इस लड़ाई में, जितना भी उनका खर्चा हो रहा था ना, इस खर्चे को पूरा करने के लिए, अपने खजाने को भरने के लिए वो क्या करते हैं दोस्तों, भारतीयों से ज्यादा पैसा लेना शुरू कर देते हैं, भारतीयों से टैक्स लेना शुरू कर देते हैं। पहले जितना पैसा लिया जा रहा था उससे ज्यादा पैसा अंग्रेज हमसे लेना शुरू कर देते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि भैया लड़ाई हो रही है और हमें इस लड़ाई को जीतना है। तो इसकी वजह से भारतीयों के दिल में गुस्सा बढ़ना शुरू होता है कि लड़ाई हो रही है उससे हमारा क्या, लेकिन हमसे आप देखते हैं कि अंग्रेज हमसे टैक्स लेना शुरू कर देते हैं। चलिए, टैक्स तो लिया ही जाता है क्योंकि अंग्रेज अपने खजाने को भरना चाह रहे थे, है ना। उसी के साथ साथ आप लोग देखते हैं कि दोस्तों अंग्रेज क्या करते हैं, इसके अंदर जो कस्टम ड्यूटी थी कि अगर भारत का सामान किसी दूसरे देश में भेजा जा रहा है, अगर भारत का कोई व्यापारी आप देखते हैं कि किसी दूसरे देश में सामान को भेजता था तो उस पर बहुत ज्यादा पैसा लगाया जा रहा था, उस पर बहुत ज्यादा अतिरिक्त टैक्स लगा रहे थे। उसी के साथ साथ इनकम टैक्स कि आपकी जितनी भी आमदनी, आप जितना भी कमाते हो, उस कमाई का बहुत बड़ा हिस्सा अंग्रेज अपने पास रख रहे थे और वो अपने खजाने को भर रहे थे, अपने राजस्व को भर रहे थे। इसका उद्देश्य यही था कि हमें अपना खजाना भरना है, क्योंकि हमें इस पैसे से जो भारतीयों से लूट रहे थे अंग्रेज टैक्स के रूप में, उससे उनको जंग जीतना था, हथियार खरीदने थे, है ना, अपने सैनिकों को खाना खिलाना था। अब जब ये सब चीजें भारत के अंदर हुई, जब उन्होंने अंग्रेजों ने भारतीयों से टैक्स लेना शुरू कर दिया, तो भारत के अंदर आप लोग क्या देखते हैं दोस्तों, जो खाने पीने की चीजें थी वो बहुत तेजी के साथ महंगी हो गई, है ना। आप देखते हैं कि जब टैक्स बढ़ा दिया, अब किसान को ज्यादा पैसा देना पड़ रहा है अंग्रेजों को, तो उसने सामान महंगा करके बेचना पड़ा। दुकानदारों को भी जब अंग्रेजों को ज्यादा पैसा देना पड़ा तो उन्होंने भी फिर सामान महंगा करके बेचना पड़ा। तो अंग्रेज जब ज्यादा टैक्स लेना शुरू कर देते हैं तो इस वजह से प्रथम विश्व युद्ध के कालखंड में भारत के अंदर दोस्तों आप देखते हैं कि बड़े लेवल पर महंगाई बढ़ जाती है, है ना। और भारत की जनता जो थी दोस्तों आप देखते हैं कि उस समय तक अधिकतर गरीबी थी और उस गरीब जनता के लिए इस महंगे सामान को खरीदना बहुत ज्यादा मुश्किल हो रहा था, है ना। उस आम आदमी के लिए उस महंगे सामान को खरीदना गुस्सा हो रहा था और भारतीयों के दिल में अंग्रेजों के प्रति गुस्सा बढ़ता जा रहा था, है ना, क्योंकि ये लड़ाई हमारी तो थी नहीं, तुम्हारी लड़ाई हो, तुम लड़ रहे हो, तुम्हारी वजह से तुमने हमारे देश में महंगाई कर दी। एक तो हमें गुलाम बनाया हुआ है, उसके बाद हमारे देश में हमसे टैक्स भी ले रहे हो और हमारी देश में तुमने महंगाई को भी बढ़ा दिया। चलिए ये सब चीजें तो चल ही रही थी, उसी के साथ साथ आप देखते हैं दोस्तों कि कुछ और भी बड़े घटनाक्रम भारत में होते हैं। क्या होते हैं? आप देखते हैं कि दोस्तों अंग्रेजों ने ना भारतीयों को जबरदस्ती अपनी सेना में शामिल करना शुरू कर दिया। ये लड़ाई हमारी थी क्या? नहीं। इस लड़ाई में हम शामिल थे क्या? नहीं। लेकिन आप देखते हैं कि ये लड़ाई हमारी थी भी नहीं, हमारा प्यारा भारत देश इस युद्ध के अंदर शामिल नहीं था, लेकिन अंग्रेज क्योंकि हम पर राज कर रहे थे, उन्होंने भारत के जो युवक थे, है ना, भारत के जो ग्रामीण इलाकों के लोग थे ना, उनको जबरदस्ती क्या कर दिया, सेना में शामिल कर दिया। और इनको क्या करने थे दोस्तों, इनको फिर यूरोप में लेके जाते जहां पर प्रथम विश्व युद्ध की लड़ाई लड़ी जा रही थी। तो बड़े स्तर पर जो भारत के लोग थे, अंग्रेजों के प्रति उनके दिल में गुस्सा भरता चला गया और धीरे धीरे राष्ट्रवाद यानी कि देश प्रेम बढ़ता चला गया। तो प्रथम विश्व युद्ध ने देश प्रेम जो था ना भारतीयों में उस समय तक होता था, लेकिन प्रथम विश्व युद्ध में महंगाई बढ़ी, टैक्स ज्यादा लेना शुरू कर दिया, जबरदस्ती सेना में शामिल किया, तो भारतीयों के दिल में आप लोग देखते हैं दोस्तों कि जो देश प्रेम था वो तेजी से बढ़ता चला गया और भारत के लोग कुछ करना चाह रहे थे कि भाई ये बहुत हमें परेशान कर रहे हैं, हमें इनका कुछ करना पड़ेगा। उसी समय के अंदर आप लोग देखते हैं दोस्तों कि महंगाई बढ़ चुकी थी, टैक्स बहुत ज्यादा लिया जा रहा था। उसी के साथ साथ भारत के लोगों को जबरदस्ती अंग्रेज अपनी सेना में शामिल कर रहे थे और अपने लिए लड़ने के लिए भेज रहे थे। उसी समय आप देखते हैं कि एक बहुत ही खतरनाक महामारी हमें आती हुई दिखती है। सर ये महामारी क्या होती है? याद करो दोस्तों, साल 2019-20 के आसपास कोरोना महामारी आई थी, जिसकी कोई दवाई मौजूद नहीं थी, लोग इससे मर रहे थे बड़े स्तर पर। ऐसी ही एक बीमारी आप देखते हैं कि दोस्तों साल 1918-17 के पास आती हुई दिखती है भारत के अंदर, और इस बीमारी को इन्फ्लुएंजा बीमारी कहा जाता है। इस बीमारी की वजह से भारत के अंदर लाखों लाख जो लोग थे ना दोस्तों, आपको मरते हुए दिखते हैं। और अंग्रेज जो थे दोस्तों इसकी तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे थे। अंग्रेजों को सिर्फ पैसा बढ़ाना था, भारतीयों से टैक्स ज्यादा से ज्यादा लेना था, वो इसकी तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे थे। और इस वजह से आप देखते हैं दोस्तों इसी समय के अंतर्गत हम लोग देखते हैं कि इसी समय भारत में हमें अकाल भी आता हुआ दिखता है, यानी कि बारिश भी बहुत कम हुई और बारिश भी कम हो जाने की वजह से जो लोग थे ना उन तक खाना नहीं पहुंच पाया और वो भी बड़े स्तर पर आपको दिखते हैं कि भूखमरी के शिकार हुए, है ना। तो बहुत सारी जो सिचुएशंस बनी, बहुत सारी जो स्थितियां बनी, वो अंग्रेजों के आप देखते हैं दोस्तों खिलाफ बननी शुरू हुई। तो प्रथम विश्व युद्ध की वजह से अंग्रेजों ने भारत में टैक्स को ज्यादा बढ़ा दिया, टैक्स बढ़ने की वजह से आप लोग देखते हैं कि भारत के अंदर महंगाई बढ़ गई। उसी के साथ साथ जब भारत के अंदर महंगाई बढ़ गई तो भारतीयों के लिए आप देखते हैं दोस्तों कि खाने का प्रबंध कर पाना बहुत ज्यादा आप देखते हैं कि जटिल यानी कि मुश्किल हो गया और भारतीयों के दिल में अंग्रेजों के प्रति गुस्सा बढ़ता चला गया। उसी के साथ साथ भारत के लोगों को जबरदस्ती अंग्रेजी सेना में शामिल किया। उस समय ये जो महामारी फैली उस महामारी का भी अंग्रेजों ने कोई आप देखते हैं कि उचित प्रबंध नहीं किया, भारत के लोगों को मरने दिया, इस वजह से भी भारतीयों के दिल में गुस्सा फैला और अकाल भी आया। तो ये सभी जो सिचुएशंस थी ना दोस्तों, ये सभी जो परिस्थितियां थी, ये भारतीयों के दिल में अंग्रेजों के प्रति गुस्से को भर देती है। और भारत के लोग अब क्या थे दोस्तों, एक प्रकार से वेट कर रहे थे कि कोई हमें राह दिखाने वाला मिल जाए और हम अंग्रेजों के प्रति क्या कर सकें, अपने इस गुस्से को बाहर ला सकें, है ना। अब दोस्तों हम देखते हैं कि हमारी इस कहानी के अंदर एक एंट्री होती है और भारतीयों के दिल में ये जो चिंगारी जल चुकी थी देश प्रेम की, राष्ट्रवाद की, इस चिंगारी को आप देखते हैं दोस्तों ज्वाला बनाने वाले व्यक्ति की यहां पर कहानी में एंट्री हो रही है। हम बात कर रहे हैं दोस्तों, हम बात कर रहे हैं महात्मा गांधी की। साल 1915 में आप देखते हैं दोस्तों महात्मा गांधी जी की आप देखते हैं कि भारत के अंदर एंट्री होती है दक्षिण अफ्रीका। आप क्या देखते हैं दोस्तों, आप देखते हैं कि दक्षिण अफ्रीका गांधी जी गए थे। दक्षिण अफ्रीका क्यों गए थे? दक्षिण अफ्रीका गए थे और वहां पर आप देखते हैं कि ये वकालत का काम कर रहे थे, है ना, वकील थे, वकील हुआ करते थे। और साल 1915 में आप देखते हैं कि ये भारत के अंदर आते हैं, 9 जनवरी को ये भारत के अंदर आते हैं। और 9 जनवरी में भारत पे आ जाने के बाद आप देखते हैं कि इनको समझ में आता है कि जो हमारे भारत के लोग हैं ना, वो बड़े स्तर पर परेशान हैं। भारत के लोग अंग्रेजों से गुस्से में हैं, भारत के लोगों को लूटा जा रहा है, उनको परेशान किया जा रहा है, उनकी तरफ ध्यान नहीं दिया जा रहा, लाखों लाखों लोग भारत के मर रहे हैं। अब गांधी जी क्या करते हैं दोस्तों, एक प्रकार का विचार और एक प्रकार का आइडिया प्रस्तुत करते हैं, है ना। गांधी जी जब भारत आ जाते हैं साल 1915 में 9 जनवरी में, और जब वो दक्षिण अफ्रीका में वकालत का काम कर रहे थे ना, तो वहां पर भी दक्षिण अफ्रीका में भी अंग्रेज लोग शासन करते थे, तो वहां पर भी आप देखते हैं कि अंग्रेजों के खिलाफ गांधी जी बोला करते थे। अब गांधी जी जब दक्षिण अफ्रीका से भारत आ जाते हैं तो उसके बाद वो भारतीयों के सामने एक प्रकार का आइडिया प्रस्तुत करते हैं। क्या करते हैं दोस्तों, एक प्रकार का विचार प्रस्तुत करते हैं और इसी विचार को हम लोग किस नाम से पुकारते हैं, इसी विचार को हम लोग सत्याग्रह कहते हैं, है ना। अगर मैं आपसे पूछूं कि कौन सच पर था, क्या अंग्रेज सच पर थे या फिर हम सच पर थे? यह देश किसका था, हमारा था कि अंग्रेजों का था? इस देश पर किसका शासन होना चाहिए था, भारतीयों का या फिर अंग्रेजों का? किनको लूटा जा रहा था, भारतीयों को कि अंग्रेजों को? आप कहेंगे कि सर ये देश तो भारतीयों का था, सर इस देश पर तो भारत के लोगों का शासन होना चाहिए, सर इस देश में तो भारतीयों को लूटा जा रहा था। तो गांधी जी भी यही बात कहते हैं कि अगर आपकी, आप देखते हैं कि अगर आपका उद्देश्य सच्चा है, गांधी जी क्या कहते हैं दोस्तों, अगर आपका उद्देश्य सच्चा है, अगर आप सच के लिए लड़ रहे हैं, है ना, गांधी जी क्या कहते हैं, अगर आपका उद्देश्य सच्चा है तो उस लड़ाई को जीतने के लिए आपको क्या है दोस्तों, उस लड़ाई को जीतने के लिए आपको हिंसा करने की जरूरत नहीं है, बल्कि आप क्या करेंगे, बल्कि आप अहिंसा के मार्ग पर चलकर, अहिंसा का मतलब क्या है कि आप इकट्ठे हो जाएंगे, आप हमला नहीं करेंगे, आप इकट्ठे होकर अपने दुश्मन के प्रति उसे बताएंगे कि तुम्हारी गलती क्या है और अपनी जंग को जीत सकते हैं। तो भारतीयों के सामने गांधी जी ने इस प्रकार के आइडिया को प्रस्तुत किया जिसे हम लोग सत्याग्रह का आइडिया कहते हैं। और इस सत्याग्रह के आइडिया में गांधी जी ने कहा कि सत्याग्रह का मतलब क्या है कि सच का रास्ता, कि आप सच के मार्ग पर चलेंगे, है ना। और इसके अंतर्गत आप, अगर आपका उद्देश्य सही है, क्योंकि भारतीयों का उद्देश्य सही था, उनको गुलाम बनाया था, तो आपको हिंसा करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आप अहिंसा के मार्ग पर हम इकट्ठे होंगे और अंग्रेजों से अपनी बातें मनवाएंगे। अब धीरे धीरे गांधी जी भारत के अंदर क्या करते हैं दोस्तों, पूरे भारत का भ्रमण करते हैं। और उसके बाद गांधी जी क्या करते हैं दोस्तों, ये जो गांधी जी की सोच थी ना, वो पूरे भारत के अंदर आप देखते हैं कि गांधी जी फैलने लग जाती है, गांधी जी की ये वाली सोच। और गांधी जी की विचारधारा से प्रभावित हो जाते हैं लोग, है ना। ये जो सत्याग्रह था दोस्तों, इस विचारधारा से बहुत से भारत के लोग प्रभावित हो जाते हैं। और वो क्या कहते हैं, उनको समझ में आ जाता है कि भैया अगर हमें अपनी बातों को पूरा करना है, जो जैसा गांधी जी कह रहे हैं वैसा करो, कि अगर हम इकट्ठा रहेंगे तो हम अंग्रेजों से कोई भी बातें मनवा सकते हैं। क्या भारत के लोग अंग्रेजों से कोई बातें मनवा पाएंगे? क्या भारत में अंग्रेजों को भारतीयों की बातों को मानना पड़ेगा? क्या ऐसा संभव हो पाएगा? चलिए समझते हैं, है ना। तो गांधी जी साल 1915 में भारत आ चुके हैं। भारत के लोगों के सामने उन्होंने ये विचार प्रस्तुत किया है कि हिंसा नहीं करनी है, हम लोगों को इकट्ठा रहना है। अगर हम इकट्ठा रहेंगे तो अंग्रेज हमें तोड़ नहीं पाएंगे और हम इकट्ठे रहकर अंग्रेजों के सामने आंदोलन करेंगे, विरोध प्रदर्शन करेंगे बिना हिंसा का, तो अंग्रेजों को हमारी बातें माननी होंगी। और इसी सोच में हम लोग देखते हैं दोस्तों कि भारत के अंतर्गत तीन बड़े जो आंदोलन थे वो भारत में आप देखते हैं कि किए जाते हैं, ठीक है। तो गांधी जी के द्वारा ये जो सत्याग्रह की सोच थी ना, इसी सोच से प्रभावित होकर भारत में तीन बड़े आंदोलन होते हैं। सबसे पहला आंदोलन है दोस्तों जो साल 1917 में होता है, जो बिहार के चंपारण में होता है। क्यों है इसको समझेंगे। फिर साल 1918 में खेड़ा के अंदर वहां के किसानों के द्वारा एक आंदोलन किया जाता है। और साल 1918 में ही आप देखते हैं कि जो अहमदाबाद है गुजरात का, वहां पर जो मजदूर लोग थे जो फैक्ट्री में काम करते थे, उनके द्वारा भी आंदोलन किया जाता है। यहां तक की कहानी समझ में आई कि गांधी जी ने एक तरीके से आइडिया प्रस्तुत कर दिया कि अगर हम इकट्ठे रहेंगे तो हम अंग्रेजों से कोई भी बातें मनवा सकते हैं। और अब इसी आइडिया पर भारत के लोगों को विश्वास हो गया कि भाई हाँ, गांधी जी जो कह रहे हैं ना वो आ गए हैं, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। और इसी बात पर आप देखते हैं दोस्तों कि भारत के लोग अब इकट्ठे होने लगेंगे और भारत में तीन बड़े आंदोलन हमें होते हुए दिखेंगे। देखिए आपकी पाठ्यपुस्तक के अंदर चंपारण की जो तारीख है ना वो साल 1916 लिखी है, ये गलत है दोस्तों, साल 1917 सही तारीख होगी, कृपया इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब दोस्तों समझने की कोशिश करते हैं एक एक कर कर ये जितने भी तीन बड़े आंदोलन गांधी जी के द्वारा सत्याग्रह से संबंधित किए गए थे, इनकी पूरी पृष्ठभूमि या फिर कहानी क्या है इसको हम लोग समझते हैं। देखिए दोस्तों चंपारण सबसे पहले समझते हैं कि ये कहां पर है। दोस्तों चंपारण जो है ना, आप देखते हैं दोस्तों हमारे बिहार के अंतर्गत पाया जाने वाला एक क्षेत्र है। ये रहा दोस्तों, है ना, ये बिहार का मानचित्र और उसमें ये जो है पूरा का पूरा रेड एरिया ये कहलाता है चंपारण। चंपारण जो इलाका है ना दोस्तों, आप देखते हैं कि यहां पर गांधी जी के द्वारा सबसे पहला सफल आंदोलन हमें होता हुआ दिखता है। गांधी जी आए साल 1915 में भारत, उसके बाद पूरे भारत को देखा भारतीयों के सामने सत्याग्रह का आइडिया प्रस्तुत किया, भारत के लोगों को समझ में आया। अब इसी आइडिया को आप देखते हैं दोस्तों बड़े स्तर पर सफल होता हुआ भारत के लोग देखते हैं। होता क्या है दोस्तों कि गांधी जी जो थे ना, इस समय तक कहीं ना कहीं आप देखते हैं कि वो पूरे देश में घूम चुके थे और एक लहर सी उठ चुकी थी कि गांधी जी भारत आए हैं और वो भारतीयों के सामने जो तरीका प्रस्तुत कर रहे हैं, अगर भारत के लोग इस तरीके को मानेंगे तो हम अंग्रेजों से अपनी बातें मनवा सकते हैं और हमें आजादी मिल सकती है। अब इस सत्याग्रह की जो सोच थी ना, इसकी शुरुआत चंपारण से होती है, जो हमें बिहार में दिखता है। अब होता क्या था दोस्तों कि अंग्रेज जो लोग थे ना, उस हमारा ये जो चंपारण एरिया है जो बिहार में पड़ता है, इस चंपारण एरिया के अंदर जितने भी किसान थे ना, उनसे क्या करवाते थे दोस्तों, उनसे कहते थे कि तुम्हारे पास पिचासी प्रतिशत तुम्हारी खेत है, तुम्हें जो उगाना है उगाओ, लेकिन पंद्रह प्रतिशत पर क्या करना होगा दोस्तों, तुम्हारी जमीन जो है खेत की, उस पंद्रह प्रतिशत पर हर किसान के लिए अनिवार्य था। क्या अनिवार्य था कि वो क्या करेगा दोस्तों, वो नील की खेती करेगा। इस तरीके का नील होता है, इस तरीके के उसके पौधे होते हैं दोस्तों, है ना। तो भारत के चंपारण बिहार में जो किसान थे उनके लिए ये अनिवार्य कर दिया गया था कि पंद्रह प्रतिशत जो उनकी जमीन होगी ना, उस पर उनको नील की खेती करनी होगी। तो अंग्रेज जबरदस्ती नील की खेती कराया करते थे। नील ये जो है ना, ये कपड़ों को रंगने के लिए बहुत ज्यादा आप देखते हैं कि यूज होता था उस समय, ये बहुत कीमती था, लोग इसके दीवाने थे, अंग्रेज इसको दूसरे देशों में भेजा करते थे और बेचते थे। अब चंपारण के किसानों से जबरदस्ती आप देखते हैं कि पंद्रह प्रतिशत कहा गया कि तुमको उगाना है। चंपारण के किसान उगा देते, परेशानी क्या है, पच्चीस पचासी प्रतिशत जो जमीन है उस पर जो उगाना है उगाओ, पंद्रह प्रतिशत पे ही तो उगाना था। भाई नील की जो समस्या है ना दोस्तों, वो ये है कि अगर आप लगातार किसी खेत में नील को उगाते रहते हैं तो आपका खेत कुछ ऐसा हो जाता है। कैसा हो जाता है दोस्तों, बंजर हो जाता है पूरा का पूरा पंद्रह प्रतिशत जमीन और जो पिचासी प्रतिशत है ना, पूरे जो आपका खेत है वो आपको बंजर होता हुआ दिख जाता है। और भारत के किसान इसी समस्या से बहुत ज्यादा ग्रसित है ना। आप देखते हैं दोस्तों कि भारत के अंदर जो किसान थे उनसे कहा गया पचासी प्रतिशत पर जो उगाना है उगाओ, लेकिन पंद्रह प्रतिशत पर नील की खेती करनी होगी। लेकिन इस नील की खेती की वजह से जो पूरा का पूरा खेत था ना, वो बंजर होता जा रहा था। इस इंडिगो की वजह से जो पूरा का पूरा खेत था वो बंजर हो रहा था। अच्छा, ये जो प्रणाली थी जिसमें अंग्रेज कह रहे थे कि पिचासी प्रतिशत तुम्हें अपनी फसल उगानी है, पंद्रह प्रतिशत नील उगानी है, इस, इस प्रक्रिया को, इस प्रणाली को तीन कठिया प्रणाली के नाम से उस समय पुकारा जाता था। ठीक है, अब भारत के जो किसान थे चंपारण के, ये बहुत ज्यादा परेशान थे, उनके खेत बंजर हो रहे थे। अब वो क्या करते हैं दोस्तों, आपको दिखता है कि वो अंग्रेजों के खिलाफ विरोध करते हैं, अंग्रेज उनके विरोध को दबा देते हैं। फिर गांधी जी को आमंत्रित किया जाता है चंपारण में, बिहार से जो लोग थे, कुछ किसान थे, वो आमंत्रित करते हैं। गुजरात में गांधी जी रह रहे थे कि आप आइए। गांधी जी पहुंचते हैं और गांधी जी कहते हैं कि चलिए हम आंदोलन करेंगे, हम इकट्ठे होकर अंग्रेजों का विरोध करेंगे। चंपारण के किसान और गांधी जी सब मिलकर आंदोलन करते हैं। शुरुआत में अंग्रेज इनकी बातों को नहीं मानते, लेकिन बाद में बाद में इतना बड़ा जन आक्रोश, इतने बड़े जन आक्रोश को देखकर अंग्रेजों को बातें माननी पड़ती हैं। और ये जो तीन कठिया प्रणाली थी ना, ये ये आप देखते हैं कि चंपारण के अंदर से समाप्त हो जाती है और नील की जबरदस्ती जो खेती होती थी वो समाप्त हो जाती है। तो ये सबसे पहला सफल आंदोलन था। और जब ये आंदोलन सफल हुआ ना, चंपारण का आंदोलन, तो भारतीयों के लोगों को, भारत के लोगों को समझ में आ गया कि भाई हाँ, गांधी जी सही कह रहे हैं कि अगर हम लोग इकट्ठे रहेंगे तो हम अंग्रेजों से अपनी बातें मनवा सकते हैं। और अब भारतीयों के दिल में विश्वास पैदा हो गया कि हमें अंग्रेजों से बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है। फिर आप क्या देखते हैं दोस्तों, फिर आप देखते हैं कि साल आता है साल 1918, और इस साल 1918 में हम लोग देखते हैं कि हम दो और बड़े आंदोलन गांधी जी के द्वारा होते हुए देखते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये जो आंदोलन था ये मुख्य तौर पर आप लोग देखते हैं कि किसके लिए था। ये जो आंदोलन था ये आंदोलन कर रहे थे मजदूर लोग, है ना। आप क्या देखते हैं दोस्तों, मजदूर लोग। कहाँ के मजदूर लोग कर रहे थे दोस्तों? ये आंदोलन कर रहे थे अहमदाबाद के मजदूर लोग। बेसिकली हुआ क्या था कि साल 1918 में ना आप देखते हैं कि जो अहमदाबाद था वहां पर एक बीमारी फैल गई थी जिसे प्लेग बीमारी कहा जाता है। तो जो मजदूर थे अहमदाबाद के, आप देखते हैं कि दोस्तों वो बहुत ज्यादा आपको क्या दिखते हैं, वो बहुत ज्यादा आपको परेशान दिखते हैं। और ये जितने भी मजदूर थे ना, ये क्या करते हैं दोस्तों, एक बीमारी से परेशान थे। उस समय एक बीमारी फैली थी जो चूहों के होने से फैल जाती है, जिसे प्लेग कहा जाता है। अब इस प्लेग की वजह से बहुत सारे मजदूर और उनके बच्चे मर रहे थे। तो जो मजदूर लोग थे वो क्या कहते हैं दोस्तों, वो जो मजदूर लोग थे ना, वो अपनी फैक्ट्री के मालिकों से कहते हैं कि भैया जी आप हमें क्या दे दो, आप हमें बोनस दो, आप हमें क्या दो, आप हमें बोनस दो, है ना, बोनस दो। कितना परसेंट बोनस दो? जो फैक्ट्री के मजदूर थे वो कहते हैं कि आप हमें 50% ज्यादा पैसा बढ़ा के दो। बोनस का मतलब पैसा बढ़ा के देना। फैक्ट्री के जो मालिक थे वो कहते हैं कि नहीं नहीं, हम इतना नहीं दे सकते, हम इतना पैसा तुम्हें बढ़ाकर नहीं दे सकते। जो मजदूर थे वो 50% पैसा बढ़ाकर मांग रहे थे, है ना। लेकिन जो फैक्ट्री मालिक थे वो कहते हैं कि हम 50% तो पैसा बढ़ा के नहीं दे सकते, हाँ 20% दे सकते हैं। मजदूर क्या कह रहे हैं दोस्तों, मजदूर 50% मांग रहे हैं और जो फैक्ट्री मालिक थे वो 20% मांगते हैं, है ना। अब जो मजदूर थे उनकी बातों को नहीं माना जाता। तो इसके बाद मजदूर जो थे दोस्तों, उनको समझ में आता है कि हम क्या करेंगे, हम आंदोलन करेंगे, है ना। वो गांधी जी को आमंत्रित करते हैं। जितने भी मजदूर थे वो क्या करते हैं दोस्तों, वो गांधी जी को बुलाते हैं और गांधी जी को बुलाकर क्या कहा जाता है, एक प्रकार से गांधी जी से कहा जाता है कि हम परेशान हैं, आप हमारी समस्या का हल कीजिए। गांधी जी पहुंच जाते हैं अहमदाबाद साल 1918 में। अच्छा, यहां पर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई नहीं हो रही है, यहां पर अधिकतर जो फैक्ट्री के मालिक हैं ना वो भारतीय ही हैं। तो भारत के लोग अगर परेशान थे अपने ही कुछ लोगों से, तो उनका भी समर्थन गांधी जी ने सत्याग्रह के द्वारा दिया। तो साल 1918 में अहमदाबाद में यह आंदोलन शुरू हुआ। गांधी जी यहां पर पहुंच जाते हैं। गांधी जी के इस इलाके में पहुंचने के बाद बड़े स्तर पर आप देखते हैं कि दोस्तों सभाएं होती हैं। सारे मजदूर दोस्तों उसी सिचुएशन का, उसी स्थिति का ये चित्र आपके सामने है। फिर गांधी जी क्या करते हैं दोस्तों, मध्यस्थता करते हैं। मध्यस्थता का मतलब कि ना तो मजदूरों की बातों को माना जाएगा और ना ही आप देखते हैं कि फैक्ट्री मालिक की। मजदूर कह रहे हैं 50% पैसा बढ़ाओ, फैक्ट्री मालिक कह रहे हैं 20% पैसा बढ़ाओ। गांधी जी कहते हैं कि नहीं, हम क्या करेंगे, हम 35% पैसा बढ़ाएंगे, ठीक है। और इस पर दोनों के दोनों राजी हो जाते हैं, मजदूर भी और फैक्ट्री मालिक भी राजी हो जाते हैं। और आप देखते हैं कि एक प्रकार से ये एक दूसरा सफल बड़ा आंदोलन हो जाता है, जिसके बाद भारत के लोगों को समझ में आता है कि हाँ, अगर हम गांधी जी के बचा बताए मार्ग पर चलेंगे तो हम अपनी बातों को मनवा सकते हैं, ठीक।
अब दोस्तों साल 1918 में ही आप देखते हैं कि भारत के अंदर एक और बड़ा आंदोलन हुआ। अच्छा, ये जो आंदोलन था ना दोस्तों, साल 1918 में अहमदाबाद का आंदोलन हुआ था। इसके अंतर्गत पहली बार गांधी जी ने भूख हड़ताल का प्रयोग किया था। गांधी जी ने यह कह दिया था कि जब तक फैक्ट्री मालिक हमारी बातों को नहीं मानेंगे और हमसे बात करने को तैयार नहीं होंगे तो मैं खाना नहीं खाऊंगा। तो सबसे पहले भूख हड़ताल का प्रयोग गांधी जी ने इसी अंतर्गत इसी आंदोलन में किया था और लगभग पैंतीस प्रतिशत आप लोग देखते हैं दोस्तों जो बोनस था उसको मान लिया गया था। ठीक, अब साल 1918 में ही आप देखते हैं दोस्तों एक और सत्याग्रह का आंदोलन हमें होता हुआ दिखता है और ये जो सत्याग्रह का आंदोलन था ये था अंग्रेजों के प्रति। जैसे चंपारण वाला आंदोलन अंग्रेजों के खिलाफ था, वैसे ही गुजरात के अंदर एक क्षेत्र पड़ता है। ये पूरा का पूरा भारत का नक्शा है, ये गुजरात का नक्शा, और यहां पर हमें एक क्षेत्र दिख रहा है जिसे खेड़ा कहा जाता है। तो गुजरात में एक इलाका है खेड़ा। ये जो खेड़ा था ना दोस्तों, यहाँ के जो किसान थे, अंग्रेज उनसे बहुत ज्यादा टैक्स लेना शुरू कर देते हैं। क्या करते हैं कि उनसे अंग्रेज जो थे दोस्तों बहुत ज्यादा टैक्स लेना शुरू कर देते हैं और किसान इससे परेशान थे और वो टैक्स देना बंद कर देते हैं कि हम नहीं दे रहे टैक्स, तुम हमें परेशान कर रहे हो, हमारे पास फसल नहीं उग रही, बारिश नहीं हो रही और हम तुम्हें पैसा कहां से दें। और इसी वजह से आप देखते हैं कि जो खेड़ा के किसान थे ना, वो क्या कर देते हैं, वो अंग्रेजों को जो पैसा मांग रहे थे उनको पैसा देना बंद कर देते हैं। और जो अंग्रेज अंग्रेजों के खिलाफ क्या हो जाता है दोस्तों, आप लोग देखते हैं कि क्या होता है, खेड़ा के किसान खड़े हो जाते हैं, क्योंकि उन्होंने देखा था कि चंपारण के किसानों ने अपनी बातों को मनवाया है। तो आप देखते हैं कि जो खेड़ा के किसान थे वो टैक्स देना बंद कर देते हैं, क्योंकि उनको उतनी ज्यादा फसल पैदा नहीं हो रही थी, और वो सभी लोग इकट्ठा हो जाते हैं। और बड़ी संख्या में जो किसान थे ना, उनको क्या किया जाता है, जब अंग्रेज देखते हैं कि वो आंदोलन कर रहे हैं तो उनको जेल में डाला जाता है। फिर खेड़ा के जो किसान थे वो कहते हैं गांधी जी के, भाई आप हमारी मदद के लिए भी आइए। और गांधी जी जून के महीने में आप लोग देखते हैं कि पहुंच जाते हैं खेड़ा के अंतर्गत, और यहां पर किसान जो थे बहुत शांतिप्रिय तरीके से अपने विरोध को करते हैं। इतनी बड़ी भीड़ को देखने के बाद अंग्रेजों को समझ में आता है कि भाई इनकी बात को मान लो, और अंग्रेज आप देखते हैं कि जो मांग थी खेड़ा के किसानों की उनको मान लिया जाता है और उनसे जो टैक्स लिया जा रहा था, कर लिया जा रहा था, लगान लिया जा रहा था, उसको समाप्त किया जाता है। और उसी के साथ आप लोग देखते हैं दोस्तों कि ये एक तीसरा बड़ा आंदोलन भारत में होता है और ये भी एक सत्याग्रह का आंदोलन था। तो तीनों आंदोलन हुए। अब भारतीयों को विश्वास हो गया कि हाँ हाँ, ये जो सत्याग्रह वाली सोच है ना, ये बिल्कुल सही है कि अगर हम लोग इकट्ठे रहेंगे तो हम अपनी पूरी बातें अंग्रेजों से मनवा सकते हैं और हम सत्य के मार्ग पर चलेंगे, सच के मार्ग पर चलेंगे तो हमें जरूर सत्य की सत्य की प्राप्ति यानी कि आजादी की प्राप्ति होगी। अच्छा, ये जो खेड़ा आंदोलन था ना, इसी आंदोलन के अंदर गांधी जी और सरदार पटेल की भी आप लोग देखते हैं कि मुलाकात हुई थी और इसी मुलाकात के बाद ये दोनों बहुत अच्छे मित्र भी बन गए थे। तो दोस्तों यहां तक हमने आप सभी के साथ अपना ये आज का लेक्चर किया, जिसके अंदर हम लोगों ने समझा कि भारत के अंदर शुरुआती आजादी की कहानी किस तरीके से थी, प्रथम विश्व युद्ध के बारे में पढ़ा, क्या था, क्यों हुआ, कब हुआ, किनके बीच हुआ, कौन जीता कौन हारा, इसने भारत को किस तरीके से प्रभावित किया, सत्याग्रह का क्या मतलब होता है वो देखा, और गांधी जी के द्वारा किए गए जो तीन सत्याग्रह के आंदोलन थे, अहमदाबाद, चंपारण और खेड़ा, उनको पढ़ा और वो किस तरीके से सफल था उसको देख लिया। इन तीनों आंदोलनों के बाद दोस्तों भारत के अंदर भारतीयों में देश प्रेम की भावना बढ़ चुकी थी और यही देश प्रेम की भावना भारत में बड़े आंदोलन कराएगी, जिसे हम लोग असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन के नाम से जानते हैं, जिन्हें हम लोग अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर करेंगे। चलिए आज की क्लास से संबंधित जो हमारे कुछ क्विज के क्वेश्चन है उसे देखते हैं, है ना। हमारा पेपर के अंतर्गत दोस्तों आप देखते हैं कि बहुत सारे सवाल आज की क्लास से आए हैं। पूछा जा रहा है कि प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई। आप सभी को पता है कि प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत 1914 के अंतर्गत हुई है, तो हमारा ऑप्शन ए बिल्कुल सही बनता है। अगला सवाल है, पूछा जा रहा है कि गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से कब भारत लौटे थे? तो गांधी जी 9 जनवरी साल 1915 को आप देखते हैं कि भारत आए थे और यहां पर हमारा ऑप्शन बी बिल्कुल सही ऑप्शन बनता है। अगला सवाल पूछा जा रहा है कि सत्याग्रह का मतलब क्या होता है? सत्य का रास्ता, जटिलता का रास्ता, किसानों का रास्ता या फिर मजदूरों का रास्ता। आप सभी को बताया कि सत्याग्रह का मतलब होता है सच का रास्ता, कि आप सच के रास्ते पर चलेंगे और आप बिल्कुल भी हिंसा नहीं करेंगे। अगला सवाल कि गांधी जी जो थे वो दक्षिण अफ्रीका में भी अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे और अंग्रेज क्या करते थे दोस्तों, वहां पर ना अंग्रेजों ने रंग के आधार पर भेद किया हुआ था, गोरे काले का भेद किया हुआ था, इसके खिलाफ गांधी जी वहां पर विरोध कर रहे थे। ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही बनता है। अगला, चंपारण आंदोलन का उद्घोष या फिर ये जो चंपारण का आंदोलन था ये कब शुरू हुआ? साल 1917, साल 1918, साल 1919 और साल 1914। आप सभी को बताया दोस्तों कि ये साल 1917 के अंतर्गत स्टार्ट हुआ था। ठीक, अगला सवाल पूछा जा रहा है दोस्तों कि तीन कठिया प्रणाली किन पर लागू थी? ये जो तीन कठिया प्रणाली थी जो चंपारण के किसानों पर लागू थी दोस्तों, आप सभी को पता है, जिसमें उनसे कहा जाता था पिचासी प्रतिशत भूमि पर जो उगाना है वो उगाओ, पंद्रह प्रतिशत पर तुम्हें जबरदस्ती नील की खेती करनी होगी। इसी को तीन कठिया प्रणाली कहा गया था जो किसानों पर लागू थी चंपारण के। ठीक दोस्तों, आज की क्लास का एक और सवाल कि चंपारण का जो किसान आंदोलन था उसका नेतृत्व किसने किया, उसको किसने आप देखते हैं कि लीड किया था? महात्मा गांधी जी ने, जवाहरलाल नेहरू ने, सुभाष चंद्र बोस जी ने या फिर भगत सिंह जी ने। तो ये जो चंपारण आंदोलन था दोस्तों इसको लीड किया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा। और आज की क्लास का एक और जबरदस्त सवाल है कि गांधी जी ने पहला किसान आंदोलन कब प्रारंभ किया? गांधी जी के द्वारा जो पहला किसान आंदोलन था वो साल 1917 में होता है और वो चंपारण के अंदर आप देखते हैं कि किया जाता है। एक और सवाल, खेड़ा का जो आंदोलन था वो किस बात पर आधारित था? खेड़ा का जो आंदोलन है जो साल 1918 में आप देखते हैं कि होता है, वहां के किसान परेशान थे और वो अपने परेशानी की वजह से टैक्स देना बंद कर देते हैं और किसानों के द्वारा यह आंदोलन किया गया था। चलिए आज की क्लास का एक और सवाल दोस्तों कि अहमदाबाद आंदोलन किस पर आधारित था? ये जो अहमदाबाद का आंदोलन हुआ था ये किसानों ने किया था, मिल मजदूरों ने किया था, फसलों के पर हुआ था या फिर जमीन पर हुआ था? आप देखते हैं कि अहमदाबाद का ये जो किसान आंदोलन, अहमदाबाद का जो ये आंदोलन था ये वहां के मिल मजदूरों के द्वारा किया गया था जो प्लेग की बीमारी से प्रभावित थे, जो बात कर रहे थे कि भैया 50 प्रतिशत पैसा बढ़ाओ, फैक्ट्री मालिक कह रहे थे कि 20 प्रतिशत बढ़ाएंगे और गांधी जी की मध्यस्थता से वो 35 प्रतिशत पर राजी हो गए थे। ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही बनता है। ठीक है, एक और सवाल कि इनमें से किसके बुलावे पर गांधी जी चंपारण गए थे? अच्छा, गांधी जी को आमंत्रित किया गया था, है ना, कि आप चंपारण आइए। तो इनमें से बिहार के एक नेता हैं जिनका नाम क्या है दोस्तों, रामचंद्र शुक्ल जी। इन्हीं के आमंत्रण पर गांधी जी चंपारण पहुंचते हैं साल 1917 में और फिर उसके बाद चंपारण का जो आंदोलन था उसे सफल बना देते हैं। चलिए दोस्तों, आज की क्लास से संबंधित जो आपके होमवर्क के क्वेश्चन है वो ये रहे, है ना। हर क्लास में हम आपको होमवर्क के क्वेश्चन देंगे ताकि आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर कर अपने आप को मजबूत कर सकें पेपर के संदर्भ में। बढ़ते हैं आगे दोस्तों, और आप सभी का कहते हैं शुक्रिया, है ना। भारत में राष्ट्रवाद, इसका हमने अपना ये लेक्चर वन किया जिसमें शुरुआती अध्याय की शुरुआती कहानियों को देखा। अब भारत में और बड़े आंदोलन होंगे और फिर भारत की पूरी आजादी की कहानी ये हमारा पूरा का पूरा अध्याय रखता है। आशा है कि आप सभी को हमारा ये लेक्चर जरूर पसंद आया होगा। आप लोगों से मुलाकात करेंगे इसी अध्याय के एक और लेक्चर में। तब तक आप सभी लोग हमारे साथ जुड़े रहें। आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।